RSS और मोदी सरकार को लेकर सबसे बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है जो BJP और RSS लगातार कॉंग्रेस पर चीन को लेकर सवाल दागते थे अब उसी RSS की मीटिंग चीनी अफसरों से खुले तोर पर हो रही है यहां तक कि दोस्तों इस मीटिंग पर लोग भी कई सारे सवाल उठा रहे हैं और पूछ रहे हैं यह रिष्टा क्या कहलाता है दोस्तों अब ऐसा लग रहा है कि मोदी जी के सासा RSS के सितारे भी गरदिश्वे चल रहे हैं बीजेपी सरकार में जनता के अच्छे दिन आए हो या फिर ना आए हो लेकिन बीजेपी के बुरे दिनों की शुरुआत लगता है शुरू हो चुकी है बता दे दोस्तों आपको सोशल मीडिया पर ऐसी चर्चाय चल रही है कि RSS और चीन के बीज कुछ ना कुछ जरूर चल रहा है अब क्या खिचोड़ी पक रही है इसकी पोल खुद सुपरिया शिनेत ने खुले तोर पर खोल कर रगती है चुनता के सामने बता दे सुपरिया ने अपने ट्विटर पर एक पोस्ट शेयर किया है जोसमें वीडियो के साथ क्या कुछ लिखा है वो बताते हैं उन्होंने लिखा RSS और चीन के बीज में चल क्या रहा है मोदी चीन की प्रेम कथा की कीमत तो आज भी देश चुका रहा है अब RSS के साथ क्या पक रहा है इतिहास में पहली बार चीन के राज नाइको का एक दल दिसंबर 2030 में नाकपुर इस्तिर RSS के मुख्यालिया गया क्यों गया किस लिए गया इसके पीछे क्या रणनीती है क्य सुप्रिया शुनेत ने बता डाला है आप भी खुद सुनिया और खुद देखिए सुप्रिया शुनेत क्या कुछ कहती हुई नजर आ रही है मोदी और चीन की प्रेम कथा तो जग जाहिर है और उस प्रेम कथा में अब एक त्रिकोणी आएंगर RSS का आ गया है लेकिन यह चिंता का विशह है और चिंता का विशह इसलिए है क्योंकि पहली बार इतिहास में चीन के राजनेक चीन के दूतावास के जो टॉप ओफिशल है वो RSS के हेड़कोटर नागपुर में गए वहां क्यों गए RSS कोई राजनितिक दल नहीं है RSS सरकार का हिस्सा नहीं है RSS तो अपने आपको गैर राजनितिक दल सांस्कृतिक दल बताता है तो वहां पे क्या हुआ और चिंता इसलिए है क्योंकि उस मीटिंग के कुछी द सामाने नहीं है तो जब रिष्टे सामाने नहीं है तो वहां पर चीन के दूतावास के लोग क्यों गए RSS यह लग बात है कि यही विदेश मंतरी पिछले साल कह रहे थे कि हम छोटी एकॉनिमी है हम बड़ी एकॉनिमी के साथ कैसे निप्टेंगे अपनी सेना के शौर और को एस जैशंकर से सीख ले लेकिन आप याद रखिए कि हुआ क्या है अप्रेल मई 2020 के बीच में चीन घुसपैट कर रहा था और 15 जून की वो सिया रात 2020 की जब 20 जाबाजों की गलवान में शहादत हुई यह अलग बात है कि चार दिन बार मोदी जी ने देश से सीधा सपे कहा कि कोई घुसा हुआ नहीं है और कितनी बड़ी विडंबना है कि तब से 19 कोर कमांडर लेवल की बातचीत में मीटिंग में चीन वही क्लीन चिट लेकर बार बार दोराता है कि आपके प्रधानमंत्री ही कहते हैं कि कोई घुसा हुआ नहीं है लेकिन इस दौरान क्या किय इस दोरान मोधी सरकार में हमारे पेट्रोलिंग पॉइंट जहां तक हम गश्ट करते थे पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 उनको बफर जोन में डाल दिया जिर नणनेतिक इलाकों पर हमने कबजा किया था वहां से सेना को पीछे किया गया और यहीं नहीं सिर्फ 21 ल पुष्ट्री भाजपा के खुद के काउंसलर ने लद्दाफ में किये वहां के चरवाहों ने किये कि जहां तक पहने जा सकते थे अब जा नहीं पा रहा है अरे सब कुछ छोड़िये इनका खुद का सांसद अरुनाचल में कहते हैं कि चीन गाउं बसा रहा और मोधी जी की आखों से चीन के प्रेम की पट्टी ही नहीं उतरती है लेकिन इस दोरान सरकार ने क्या किया जब यह सब हो रहा था सरकार ने चीन को सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर बनाया और 100 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट किया आपकी आखों में धूल जोकने के लिए राश्चुपती से मोदी जी की कईव 18 मीटिंग हुई है 30 बार आए गया है वो अलग बात है इन 18 मीटिंग में मोदी जी ने देश के हित के बारे में क्या बात किया मैं नहीं जानती हो लेकिन अभी एक मीटिंग हुई थी साउथ आफरिका में अगस 2023 में और उस मीटिंग क के बाद चीन ने एक मैप रिलीज किया जिसमें हमारे ही देश के जगहों का अपने देश में बता दिया गया मोदी जी चुप रहें बिलकुल चीन का नाम नहीं लेते हैं लाल आख दिखाने की बात करते थे यहाँ पर तो उनको जूले जूलने से फुरसत नहीं है यहाँ मती के तट पे जूल रहा है महाबली पुरम में नारियल पानी पिलाने से फुरसत नहीं है यहाँ पर शेहनाई सुनने से फुरसत नहीं है और जब 20 जाबाजों की शहादत के बाद वो पहली बार राश्ट्रपती शी जिन पिंग से मिले तो बजाए लाल आख दिखाने के लाल शोट पहन के गलवाईया करने को तयार थे तो आज सवाल ये है कि आपकी महबबत का जो चीन से खामियाजा है उसका जो कॉस्ट है वो देश अदा कर रहा है उसकी कीमत देश चुका रहा है अब ये RSS के साथ क्या खिचड़ी पकर रही है ये समझना जरूरी है क्योंक को भी देना पड़ेगा और ये नागपुर में बैठे हुए RSS के लोगों को भी देना पड़ेगा तो दोस्तों सुना आपने कैसे पूरी सच्चाई उजागर करते हुए RSS और भारती जुनता पार्टी की पोल पट्टी सुप्रिया शुनेत ने खोल दी सुप्रिया ने सा आपने बाद नमस्काल जय हिंद जय भारत चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें